हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सभी पढ़ने वाले हिंदी को, जिसमें आज का जो टॉपिक है हम सभी का वो है Hindi bhasha. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से जितने भी प्रश्न बन सकते थे सारे प्रश्नों को आज के इस लेक्चर में मेंशन किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। और आप सभी के लिए एप्लीकेशन पे भी क्लासेस चल रहे हैं, तो जो ज्वाइन करना चाहते हैं जाइए ज्वाइन कीजिए और तैयारी कीजिए आप सभी फ्रेंड, क्योंकि अगर एक सीट पक्का करना चाहते हैं तो तैयारी आपको परफेक्ट तरीके से करना होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस क्लास को। हम सभी जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे को प्रेस कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए बताइएगा हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में ए हो जाएंगे, भारोपीय भाषा परिवार की भाषा है हिंदी। ए राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा जो है फ्रेंड वो हिंदी बोली जाती है, ध्यान रखिएगा। और ज्यादातर हिंदी उत्तर भारत में बोली जाती है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि Hindi bhasha का जन्म हुआ। चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। Hindi bhasha का जन्म जो हुआ था वो किससे हुआ है? अपभ्रंश से हुआ है, ध्यान रखिएगा आप सभी। ए राइट आंसर रहेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे फ्रेंड, याद रखिएगा आप सभी, अपभ्रंश से Hindi bhasha का जन्म हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है फ्रेंड? निम्न में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो right answer option number D हो जाएंगे, तेलुगु नहीं आती है, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्लियर है? जबकि कन्नौजी, बांगुर और अवधी ये सभी भाषा हिंदी के अंतर्गत आती है, जबकि तेलुगु नहीं आती है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी की विशिष्ट बोली जिसे ब्रज भाषा कहा जाता है किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? ये हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो right answer option number D हो जाएंगे, काव्य भाषा में प्रसिद्ध है, ध्यान रखिएगा आप सभी। याद रहेगा किस भाषा में प्रसिद्ध है? काव्य भाषा में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड, भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? चलिए बताएंगे आप सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो राजभाषा में रखेंगे, ए राइट आंसर का ध्यान रखिएगा। क्लियर है, याद रहेगा। किसमें रखेंगे आप सभी? राजभाषा में रखेंगे। भारत का राजभाषा है हिंदी, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ढूढ़ाली बोली है, तो पूर्वी राजस्थान की ये बोली है, ध्यान रखिएगा आप सभी। बी राइट आंसर रहेंगे। कहाँ की है? पूर्वी राजस्थान की है। अगला देखिए, ब्रज बोली नाम से जानी जाती है, बोली कर लीजिएगा, ब्रज बोली नाम से जानी जाती है, तो पुरानी बांग्ला, ध्यान रखिएगा, ब्रज बोली नाम से जानी जाती है पुरानी बांग्ला को। ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे। आइए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्न में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? फ्रेंड आप एग्जाम पेपर दिए होंगे तो उस समय देखिएगा लिपि आप सभी से लिखाया जाता है। तो अंग्रेजी में क्या होता है? रोमन होता है। हिंदी में देवनागरी लिखाया जाता है, तो ध्यान रखिएगा मराठी भी देवनागरी लिपि में ही लिखा जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी राइट आंसर रहेंगे और हिंदी भी देवनागरी में ही लिखा जाता है। अगला है कि एक मनई ते दुई बेटवे रहीन, ओ माँ लहरा अपने बाप से कहिस, दादा धन माँ जबन हमर बखरा लागत होए तबन हमका दे दा। यह अवतरण हिंदी के किस बोली में है? एक मनई के दुई बेटवे रहीन, ओ माँ लहरा अपने बाप से कहिस, दादा धन माँ जोइन हमर बखरा लागत होए तबन हमका दे दा। यह अवतरण हिंदी के किस बोली की है? तो right answer option number C हो जाएंगे, अवधी बोली की है। फ्रेंड ध्यान रखिएगा आप सभी, किस बोली की है? अवधी बोली की है। यहाँ पे क्या हो रहा है? बखरा हो रहा है, तो इसका कहना है कि जो भी बखरा हो रहा है उसमें से जो हिस्सा मेरा आ रहा है वो हिस्सा हमें दे दीजिए। निम्न में से कौन सी भाषा संस्कृत भाषा की अपभ्रंश है? तो संस्कृत भाषा की अपभ्रंश जो है वो पाली है। ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे, याद रहेगा, ध्यान रखिएगा आप सभी, पाली भाषा। अगला देख लीजिए, अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि में हुआ है? तो देखिए अधिकतर भारतीय भाषाओं का जो विकास हुआ था फ्रेंड वो ब्राह्मी लिपि में हुआ था, ब्राह्मणी लिपि कह सकते हैं। Option number D right answer रहेंगे इसका। क्लियर है, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Hindi bhasha किस लिपि में लिखी जाती है? Hindi bhasha किस लिपि में लिखी जाती है?
तो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, अभी आपको बताए थे हम। अगला है, वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है, क्या लगता है आपको, क्या आ जाएगा इसका आंसर? वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है तो खड़ी बोली होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी, क्या हो जाएगा? खड़ी बोली। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि Hindi bhasha की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ की बोली है। Hindi bhasha की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ की जो बोली है वो क्या है? तो यहां पर पूर्वी हिंदी बोली है, ए राइट आंसर रहेंगे, ध्यान रखिएगा आप सभी, पूर्वी हिंदी बोली है। अगला है, निम्न में से कौन सी पश्चिमी हिंदी बोली नहीं है फ्रेंड? तो देखिए पश्चिमी हिंदी बोली जो नहीं है, बघेली नहीं है, जबकि बुंदेली, ब्रजभाषा, कन्नौजी ये सभी पश्चिमी हिंदी बोली है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है? चलिए बताएंगे आप सभी, किस अनुच्छेद में राजभाषा संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है? इसको तो आपको याद रखना ही रखना है किसी भी हालत में, नहीं रखिएगा तो फिर जाइएगा तेल लेने के लिए, क्योंकि अनुच्छेद से संबंधित है और क्वेश्चन पूछता है अनुच्छेद से संबंधित, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए, 343 से 351 तक है, ध्यान रखिएगा राजभाषा संबंधित प्रावधानों का उल्लेख अनुच्छेद 343 से 51 तक। अगला है, दक्षिण भारतीय हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो चेन्नई में स्थित है। Option number D right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, Hindi bhasha के विकास का सही अनुक्रम कौन सा है फ्रेंड? तो देखिए Hindi bhasha के विकास का सही अनुक्रम जो हो जाएगा वो आपका पाली, प्राकृतिक, अपभ्रंश और हिंदी होगा। तो इसका ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे, पाली, प्राकृतिक, अपभ्रंश और हिंदी हो जाएगा। तो Hindi bhasha के विकास का सही क्रम क्या था? पहले पाली था, उसके बाद प्राकृतिक हुआ, उसके बाद अपभ्रंश हुआ, तब हिंदी हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के अनुच्छेद 351 किस विषय का वर्णन है? अनुच्छेद 351 में किस विषय का वर्णन है संविधान में? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे, हिंदी के विकास के लिए निर्देश दिया गया है। किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद 351 में दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रज भाषा है। तो देखिए ब्रज भाषा जो है फ्रेंड पश्चिमी Hindi bhasha है ब्रज भाषा। ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, मगही किस भाषा की बोली है? चलिए बताएंगे आप सभी, मगही किस भाषा की बोली है?
तो याद रखिएगा बिहारी भाषा की बोली है मगही। याद रहेगा, बिहारी भाषा की बोली क्या है? मगही है, बिहार की है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं कि हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है। चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? शौरसेनी से हुई है। सी राइट आंसर है। जो भी ऑप्शन में सी को टिक करे बिल्कुल राइट आंसर है, शौरसेनी से हुई है। अगला है, भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना की गई थी। तो भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना जो की गई थी वो 1956 ईस्वी में की गई थी। ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला है कि भाषा आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? भाषाई के आधार पर कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आपसे, भाषाई के आधार पर। तो देखिए भाषा के आधार पर एक ही राज्य का गठन किया गया था सबसे पहले, तो वो आंध्र प्रदेश होगा। उसके बाद धीरे धीरे अलग अलग राज्य बना था, तो सबसे पहले आंध्र प्रदेश का गठन किया गया। बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा है? किस उपभाषा से है? तो ये हो जाएगा पूर्वी हिंदी की उपभाषा से संबंधित है बघेली बोली। क्लियर है, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया था? तो ये लिया गया था 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। Option number C right answer रहेंगे। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया था और 14 सितंबर को राजभाषा दिवस मनाया जाता है हिंदी को, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है, वर्ष 1955 में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? चलिए बताएंगे आप सभी। प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है, हम आपको बता ही रहे हैं। तो याद रखिएगा आप सभी, बी जी खैर थे, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या है। तो देखिए भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या जो है फ्रेंड वो 22 भाषा है, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रहेगा। अगर भाषाओं की बात किया जाए तो वह किस अनुसूची में है? तो आठवीं अनुसूची में है। कितना भाषा है? 22 भाषा है। हिंदी की आदि जननी है, तो हिंदी की आदि जननी जो हो जाएगा वह संस्कृत होगा। देखिएगा, ध्यान रखिएगा, संस्कृत हिंदी की आ, हिंदी की आदि जननी है। अगला क्वेश्चन है, आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2007 ईस्वी का आयोजन स्थल था। वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस 2007 ईस्वी का आयोजन स्थल था कहां पे?
तो ये न्यूयॉर्क में हुआ था। Option number D right answer है, ध्यान रखिएगा। कहां पे हुआ था? न्यूयॉर्क में। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है फ्रेंड? तो देखिए भारोपीय परिवार की जो भाषा नहीं है वो मलयालम नहीं है। क्लियर है? कौन सा नहीं है? मलयालम नहीं है, जबकि आपका मराठी, गुजराती और हिंदी ये सभी क्या है? भारोपीय परिवार की भाषा है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है फ्रेंड? हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो अभी आपको बताए थे कि हिंदी दिवस जो मनाया जाता है वो 14 सितंबर को मनाया जाता है। इस डेट को याद रखिएगा आप सभी, याद कर ही लीजिएगा इस डेट को, 14 सितंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, विकास की दृष्टि से प्राकृतिक की पूर्वकालीन अवस्था का नाम है? पाली होगा। ए राइट आंसर है। विकास की दृष्टि से प्राकृतिक की पूर्वकालीन अवस्था का नाम क्या है? पाली। अगला देख लीजिए, पश्चिमी हिंदी को दो बोलियों का सही युग्म है। तो पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म जो है वो आपका खड़ी बोली और बुंदेली होगा। तो इसका option number D right answer हो जाएंगे, खड़ी बोली और बुंदेली होगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है। अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है। तो राइट आंसर जो हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे, बघेली है। याद रहेगा कौन सी है? बघेली। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि देवनागरी लिपि का सही विकास क्रम है। देवनागरी लिपि का जो विकास हुआ है उसका सही क्रम क्या होगा? तो इसका सही क्रम हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पहले ब्राह्मी लिपि होगा, तब गुप्त लिपि होगा, तब नागरी लिपि होगा, तब देवनागरी लिपि होगा। तो ध्यान रखिएगा, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, देवनागरी लिपि का सही विकास क्रम जो हो जाएगा पहले ब्राह्मणी या ब्राह्मी लिपि हो जाएगा या ब्राह्मणी लिपि, और उसके बाद गुप्त लिपि, तब नागरी लिपि, तब देवनागरी लिपि होगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रजभाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो ये काव्य भाषा में प्रसिद्ध है। Option number D right answer है। तो चलिए आज कितना है, आज की इस क्लास को हम सभी यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।